हेलो एव्रीवान आज हम डिस्कस करने वाले हैं क्वेशन्स और आंसर चैप्टर द एडवेंचर से क्वेशन नमबर यहां पर वन जो है उसमें आपको स्टेटमेंट दी गई है आपने स्टेटमेंट पढ़नी है और देखना है कि वो करेक्ट है या इनकरेक्ट है उसके हिसा करता है एक हिस्टoral ऑपर हिंच करती है मतलश मताती है या टिक हुई है रजिन्दर देश पांडे पांडी वास इस्टोरियन त स्टोरी अर ओलं इमयौति इस्टोरी स्टोरी ट्रेट हीं और हिस्टु तो साइंस तो यहां बेर्स सेकींड ऑप्शन और फिफ्ट ऑप्शन जो है वो true है बाकी वाले जो है वो false है question number two जो है यहां पर पूछा गया है briefly explain the following statements from the text आपने इनको पढ़के यह बताना है कि यह किसका और किसके साथ conversate हुआ है जैसे you neither travel to through the past nor the future you were in the present experiencing a different world तो यह जो statement थी यह बोली गई थी राजेंदर देश पांडे के द्वारा प्रोफेसर गायट वेंडे को जिसमें उनका कहने का मतलब यह था कि आप के दिमाग में एक transition हुई है from one world to another और उसके बादा फिर से वापिस आ गए हो इसलिए आप experience कर पाए हो दो दुनियाओं के बीच में या दो वर्ल्ड के बीच में एक ही समय पे और ना ही आप पास्ट में गए हो ना ही आप फ्यूचर में गए हो आप तो सरफ प्रेजेंट में रहे हो और आपने टू डेज के लिए डिफरेंट वर्ल्ड जो है वो आप्ट कर लिया था और आप उसमें ही रह रहे थे सेकींड जो स्टेटमेंट है यूँ है पास्टू अफेंटास्टिक एक्सपीरियंस और मोर किरेक्टली अ केटस्ट्रॉपिक एक्सपीरियंस तो ये भी रैजेंदर देश पांडे ने ही स्टेटमेंट बूली है प्रफेसर गाइट वेंडे को जिसमें उनका कहने का मतलब ये था कि आपने एक स्ट्रेंज एक्सपीरियंस को किया है जिसमें आपने दो वर्ल्ड के बीच में मतलब आप रहे हो एक तो वो है जिसमें आप अभी रह रहे हो और एक वो वर्ल्ड है जिसमें आप टू डेस अपने स्पेंट करके आये हो थर्ड स्टेटमेंट यहां पर है गंगादर पंद कुड नॉट है नॉट कंपेरिंग दा कंट्री ही नियू स्टेटमेंट है क्यूंकि जिस भारत को वो जानते थे जिसमें जो पेश्वाज है वो पावर्फुल थे लेकिन फिर भी ब्रिटिश जो है उन्होंने कॉलनाइज किया कंट्री में कॉलनीज बना दी लेकिन जो इंडिया उन्होंने देखा अपने दो दिनों के बीच में वो कंप्लेटली डिफरेंट था उनको ऐसा लगता था कि हमारे देश में बिटिश ने कोई कॉलनीज नहीं बनाई है instead of that it was self-dependent मतलब हमारे जो लोग है हमारे इंडियन जो है वो self-dependent है self-reliant है and enjoyed self-respect और उनकी काफी ज्यादा self-respect है He compared the two states of the country with each other और उन्होंने दो states जो हैं हमारी country की उनको एक दूस्टे के साथ compare किया है Statement No. 4 is the lack of determinism in quantum theory इसका मतलब ये था This means that if a bullet is fired from a gun in a given direction at a given speed One will know where it will be at any time after this But such an assertion cannot be made for an electron Where quantum theory applies when an electron is fired from a source It may be here, there or anywhere else This is called lack of determinism in quantum theory This theory asserts that reality is never one-sided Alternative worlds may exist at the same time इसका मतलब यहां पे ये बताया है कि अगर हम एक bullet से fire करते हैं एक gun से, gun से bullet को fire करते हैं किसी भी particular direction में, given speed पे तो हर एक इनसान को पता होगा कि ये कहां जाएगी लेकिन एक अगर हम assertion ले ले, मान ले electron के लिए, तो ये electron पे apply नहीं हो सकता Because quantum theory जो है, ये यहां पे applicable होई नहीं सकती एक electron को अगर हम fire करते हैं किसी भी source से तो वो कभी यहां होगा, कभी वहां होगा क्योंकि वो तो free है, वो कहीं पे भी move कर सकता है इसको हम बोलेंगे lack of determinism in quantum theory कि quantum theory के बीच में, ये क्या है? ये कमी है determinism की तो ये जो theory है, ये assert करती है कि भी reality जो है, वो never it can't be never, it can't be said that it is only one-sided alternative worlds जो है, they may exist at the same time इसलिए हम यहां पे प्रूफ कर सकते हैं कि भाई, alternative worlds जो है, ये हो सकते है and this is what, it is all set in our human brains statement number fifth is you need some interaction to cause a transition to fifth statement dihampik A растाओ प्रफ्थाज जो है, professor Gaituende made a transition which according to रचान ते बादाब्द पांधे had happened because of the interaction happening in professor's mind at the time of his collision when the collision took place Gaituende was thinking about the catastrophe theory and its role in wars probably he was wondering about the third battle of पानेपत and its consequences the interaction in his brain acted as a trigger to cause a transition तो प्रफेसर गाईटोएंडे जो है उनके दिमाग में ये चेंज आया क्योंकि राजंदर जो है देश पाने वो उनके अकॉडिंग ये बात हुई है कि भई जब आपके साथ उस ट्रक का टक्कर हुआ उस टाइम आपके दिमाग में जो चीज चल रही थी वो कैटस्ट्रफ थेयरी चल रही थी और उसका क्या रोल होता है क्या फंक्शन होता है किसी भी युद में आप ये सोच रहे थे तो कैटस्ट्रफिक थेयरी जो है ये आपने साइंस से ले लिया और जो उसके रोल्स है या उसका जो एक डिस्ट्रक्टिव इंपक्ट पड़ता है वो वेटल आफ पानीपत के उपर या उस युद भूमी के उपर वो जब आप सोच रहे थे वो अपनी हिस्ट्री के बीच में उसको रिलेट कर दिया फिर उसके कॉंसिक्वेंसिस क्या हुए तो यह आपका ब्रेन जो था इसने एक ट्रिगर की तरह एक ट्रांजिशन लाने में आपके दिमाग से ही मतलब जैसे कॉलाइड हुआ टक्कर हुई तो उस टाइम पे आपके ब्रेन ने ऐसे एक्ट किया जैसे वो एक ट्रिगर है जैसे टकर हुई तो उसने वो ट्रांजिशन में आपको लाके रख दिया या वो चेंज जो आपने फिल किया दो दिन के लिए आप उस दुनिया में पोहच गई तो इस इस वोट इसको मैं आपको पढ़के बताती हूँ तो ये एक डिबेट की तरह हो गया यहाँ पे आफ और दे मोशन भी बोल सकते हो तो हैं यहाँ पे अंगें सा मोशन भी है तो दिस इस वाट व्याप Technology अग्याँ के लिए इस वाट भी ऊपर व्यागेंस्ट वेल आप यहाँ पे देखते हो तो लिएम चेंज भी यहाँ पे नहीं कर कोगाना है so we are leaving this question this is not that much important second भी यहां पे है third भी यहां पे है सब में आपने pairs में discuss करना है so second मैं आपको question जो है यह बताती हूँ यह आप लिख सकते हूँ the story is called adventure compare it with adventure describing we are not afraid to die यह जो story है the adventure आपने जो पड़ी इसको आपने compare करना है we are not afraid to die your chapter second is तो यहां पे आपने इसको compare जब करेंग आप लिख सक्राइब करोगे the underlying theme of both the story the adventure and we are not afraid to die is the same however the application of the theme to event is different in both one deals with the adventure in a real life situation and the other one is about the adventure that was mentally experienced in the story we are not afraid to die the characters take a hazardous sea voyage overcome the odds and survive whatever the dangers were they were very real in the story the adventure the protagonist catwinde does not embark upon an adventurous journey his collision with the truck triggers his mind to travel to the world which is different from the world that he lives in तो ये दोनों स्टोरी जो है ये बताती है कि भाई we are not afraid to die if we all be together इसमें बताया है कि आप real life situations का सामना कर रहे हो लेकिन यहां पर the adventure में ऐसा कुछ भी नहीं है जो भी आप experience कर रहे हो अपने दिमाग से experience कर रहे हो और उसके साथ आपका दिमाग एक ऐसे trigger की तरह act कर रहा है जिसको अपने trigger को दवाया and you are in another world तो यहां पर जो भी आपने चीज़े पड़ी वो रेल नहीं है जबकि जो we are not afraid to die वहां पर everything you are experiencing mentally, physically you can get कि उन लोगों की situation क्या रही होगी जो उस तेम समुंदर के बीच में थे है ना so theme in तोनों स्टोरीज का same ही है लेकिन application जो हुई है theme की events में वो different है दोनों में different है तो यह अप्लिक सकते हो adventure के protagonist जो है hero जो है वो professor guide 20 है जबकि we are not afraid to die वहां पर जो सारे ही story में जितने भी character है वो सब heroes heroic act question में यहां पर टू पताया है कि professor guide 20 ने क्यों वैसला ले लिया था कि वो कभी meeting को preside नहीं करेंगे तो यह एक effect था metal of पानी पत का जब उनोंने देखा कि आजाद मैदान में एक lecture चल रहा है और उस lecture में कोई भी presiding officer नहीं है या president नहीं है उसकी chair vacant पड़ी है तो उनोंने सोचा कि क्यों नहीं यहां पर जाके lecture दिया जाए और उनको पहले ही 999 lectures वो अपने life में दे चुके थे इसलिए वो अपने आपको रोक नहीं पाए लेकिन public जो है वो बहुत ज़दा गुसे में आके उनके ओपर कुछ चीजें जो है वो फैंकना शुरू हो जाती है जब वो तब भी dice से नहीं उतरते हैं या mic अपने हाथ में रखते हैं तो उनको ऐसे लगता है कि अब इनको पकड़ के उतारना पड़ेगा इसी लिए लोगों ने गुसे में आकर स्टेज पे चड़के उनको नीचे फैंक दिया और इसी चीज से जब उनके दिमाग में फिर से कहीं चोट लगी तो वो फिर से प्रेजन वर्ल्ड में पहुँच गई आपको जैसे ठीक लगे आप ऐसी बना सकते हो सबस्कती अटब देवाब स्टेढ़ का जाज बना सस्की अश् gitti और सबस्क्राइब आभाराई